चलिए आज हम लोग सीखते हैं कि peripheral smear examination रिपोर्टिंग कैसे करते हैं। उससे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि peripheral blood blood smear ideal कैसे होता है। तो आइडियल peripheral smear जो होता है उसके तीन पार्ट्स होते हैं, हेड, बॉडी एंड टेल। जो होता है बॉडी एंड टेल बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तीनों ही head, body and tail slides पे आना चाहिए। ऐसा नहीं है कि स्लाइड्स प्रॉपरली टोटली स्टेन होनी चाहिए, पूरा through out the blood spread होना चाहिए। ये तीन सेंटीमीटर लॉन्ग होनी चाहिए, प्रॉपरली लेबल होनी चाहिए और फिक्सेशन होना चाहिए। फिक्सेशन का इंपॉर्टेंट इसलिए है कि अगर विदाउट फिक्सेशन हम लोग इसको स्टेन करेंगे तो आरबीसी वॉश आउट हो जाते हैं, ठीक है। तो ये आइडियल smear है, ये टंग शेप का है, देखिए ये ऐसी टंग शेप है, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो गया इसका हेड हो गया, ये हो गई इसकी बॉडी और यहाँ पे ये हो गया टेल। ये इसलिए इम्पॉर्टेंट है कि ये आइडियल है, ये आइडियल smear है और जनरली मॉर्फोलॉजी जो हमको दिखती है वो टेल और बॉडी के बीच में दिखती है, ठीक है। देखिए ये जंक्शन है, इसको बोलते हैं जोन ऑफ मॉर्फोलॉजी, या फिर उसको दूसरे वर्ड में अपन बोलेंगे ऑप्टिमल असेसमेंट एरिया, यानी पीएस कहाँ पे देखना चाहिए। तो RBC are uniformly and singly distributed, RBC एक दूसरे से टच नहीं होनी चाहिए। फ्यू आरबीसी आर टचिंग और ओवरलैप और नॉर्मल बाइकॉनकेव अपीयरेंस। तो जोन ऑफ मॉर्फोलॉजी जो है ये आपका टेल हो गया, ये आपकी बॉडी हो गई, और टेल और बॉडी के बीच में जो एरिया होता है उसको बोलते हैं जोन ऑफ मॉर्फोलॉजी। आपको आइडियली वहीं पे peripheral smear आपको एग्जामिनेशन रिपोर्ट करना है और उसी पे एग्जामिनेशन करना है। वो इसलिए क्योंकि ये जो जोन होता है यहाँ पे आरबीसी एक दूसरे से टच नहीं होते, ओवरलैप नहीं होते, इसलिए आपको आरबीसी की मॉर्फोलॉजी क्लियर दिखती है, उसका क्रोमिया क्लियरली आइडेंटिफाई होता है, प्लेटलेट्स की मॉर्फोलॉजी अलग से दिखती है, ठीक है। और एक बात याद रखिए कि हमेशा wbc जो होते हैं वो मॉलिक्यूलर वेट उनका ज़्यादा होता है एज़ कंपेयर टू आरबीसी। तो जब हम लोग पीएस बनाते हैं तो वो टेलिंग हो जाता है उसका, टेल पे आपको wbc दिखते हैं। तो अगर आपको पीएस पे, peripheral smear पे, हेड और बॉडी पे आपको wbc काउंट नहीं दिख रहा है तो आपको हमेशा उसको टेल पे देखना है कि कहीं पीएस पे टेलिंग तो नहीं हुआ है, ठीक है। अब फिक्सेशन का आइडियली कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, बट आइडियल स्टेन है लेशमन स्टेन। फील्ड कर सकते हैं, जिम्सा कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं रोमानोव्स्की स्टेन बोलते हैं इसको, पॉलीक्रोमेटिक, क्योंकि ये डिफरेंट कलर देता है इसलिए इसको पॉलीक्रोमेटिक बोलते हैं। लिशमन स्टेन जो है इसमें जो फिक्सेटिव रहता है वो मिथेनॉल रहता है जो सेल्स को फिक्स करता है, ठीक है। आइडियली फील्ड में अल्कोहल यूज़ करते हैं फिक्सेटिव, लेकिन लेशमन में हम लोग मिथेनॉल यूज़ करते हैं। तो इसमें दो चीज़ें होती है, एक मिथिलीन ब्लू होता है, एक इओसिन होता है। मिथिलीन ब्लू जो होता है डीएनए और आरएनए को स्टेन करता है। अब डीएनए आरएनए कहाँ पे रहता है? न्यूक्लियस में रहता है, इसलिए डीएनए आरएनए को नीला रंग मिलता है, इसलिए हम लोग उसको मिथिलीन ब्लू से स्टेन करते हैं। सेकेंड है इओसिन।
जो हीमोग्लोबिन को या साइटोप्लाज्म को स्टेन करता है, इसलिए हीमोग्लोबिन जो आरबीसी जो है जिसमें सिर्फ हीमोग्लोबिन रहता है, न्यूक्लियस नहीं रहता है, इसलिए वो लाल दिखते हैं, रेड कलर दिखता है। क्यों? क्योंकि इओसिन रेड कलर का होता है, ऑरेंज रेड कलर का होता है, ठीक है। अब एक चीज़ हमेशा याद रखना कि पीएच जो है लिशमन का हमेशा बहुत इंपॉर्टेंट है, 6.8 टू 7.2 यही रेंज में उसका पीएच होना चाहिए, इसलिए कभी भी लिशमन स्टेन प्रिपेयर करने से पहले उसका पीएच कंफर्म करना चाहिए, ठीक है। अगर पीएच में प्रॉब्लम आ रही है तो आरबीसी ओवर स्टेन होंगे या अंडर स्टेन होंगे, दोनों साइड से कुछ भी पॉसिबल है। इसलिए दो कंटेन लिशमन के, मिथिलीन ब्लू एंड इओसिन, जो नीला रंग देता है न्यूक्लियस को, डब्ल्यूबीसी के न्यूक्लियस नीले दिखते हैं कोई भी डब्ल्यूबीसी के, क्यों? क्योंकि वो मिथिलीन ब्लू जिसको डीएनए और आरएनए स्टेन करता है। इओसिन जो आरबीसी लाल दिखते हैं, क्यों रेड दिखते हैं? क्योंकि उसके हीमोग्लोबिन होता है, हीमोग्लोबिन हमेशा इओसिन से स्टेन होता है, ठीक है। अब कोई भी आइडियल peripheral smear है, ये इसी अंडर चार हेडिंग में आपको डिस्क्राइब करना रहता है। पहले आपको आरबीसी की मॉर्फोलॉजी कमेंट्स करनी है, फिर डब्ल्यूबीसी की मॉर्फोलॉजी, फिर प्लेटलेट्स की, और फिर कोई पैरासाइट्स है या नहीं। दो तीन ही जनरली पैरासाइट्स दिखते हैं, malaria हो गया, फाइलेरिया हो गया, ऐसे बेसिकली बेबेशिया हो गया, ठीक है। तो आरबीसी में आपको ये तीन चार पॉइंट्स है जिसमें आपको अंडर हेडिंग देनी पड़ती है। सबसे पहला कि आरबीसी नॉर्मल है या नहीं है साइज़ में, ठीक है। पहला, अगर आरबीसी नॉर्मल है तो उसको नॉर्मोसाइटिक बोलते हैं, अगर आरबीसी छोटे हो तो उसको माइक्रोसाइटिक, माइक्रो यानी छोटा, माइक्रोसाइटिक बोलते हैं, और अगर आरबीसी का साइज़ बड़ा हो जाए तो उसको मैक्रोसाइट बोलते हैं, ठीक है। आरबीसी छोटा हो जाए या आरबीसी बड़ा हो जाए, उसके दोनों के डिफरेंट कॉजेस है, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। दूसरा है शेप। एबनॉर्मल शेप को पोइकिलोसाइट्स बोलते हैं। अगर एबनॉर्मल सेल्स या एबनॉर्मल शेप आता है आरबीसी का, उसको पोइकिलोसाइटोसिस बोलते हैं। अगर बढ़ता है तो बहुत सारे डिफरेंट एबनॉर्मल शेप दिख सकते हैं, जैसे सिकल सेल दिख सकता है आपको, ठीक है, टीयर ड्रॉप सेल्स दिख सकते हैं, पेंसिल सेल्स दिख सकते हैं, ये सब मैं आपको बाद में बताऊंगा। आरबीसी की अरेंजमेंट कैसी है, जैसे कुछ कंडीशन है जैसे कि ऑटो इम्यून हीमोलिटिकल एनीमिया या मल्टीपल माइलोमा, वहाँ पे आपको रूलेक्स फॉर्मेशन दिखता है, यानी आरबीसी एक दूसरे से ऐसे स्टिक होके कॉइन फॉर्मेशन करते हैं, रूलेक्स फॉर्मेशन। तो आपको अरेंजमेंट पे भी ध्यान रखना है। दूसरी बात तीस लास्ट है इंक्लूजन बॉडीज़। कोई इंक्लूजन है आरबीसी के अंदर और यंग आरबीसी, यंग आरबीसी को आप एनआरबीसी बोलते हैं, जिसको हम बोलते हैं न्यूक्लिएटेड आरबीसी। याद रखना, आरबीसी जो प्रिकर्सर है वो बोन मैरो में फॉर्म होता है और वहाँ से जो प्रिकर्सर होते हैं आरबीसी के वो उसमें न्यूक्लियस रहता है, लेकिन जैसे जैसे आरबीसी मैच्योर होता है उससे न्यूक्लियस निकल जाता है। तो आरबीसी की जस्ट एक स्टेज पहली होती है वो एनआरबीसी यानी न्यूक्लिएटेड आरबीसी में उसमें न्यूक्लियस रहता है, लेकिन जब वो बोन मैरो से निकलता है मैच्योर आरबीसी तो उसमें न्यूक्लियस नहीं रहता है। हमारा जो आरबीसी रहता है वो न्यूक्लियस नहीं रहता है, ठीक है।
दूसरा कमेंट्स आपको करना है wbc सीरीज़ पे। पहला आपको काउंट देना है टीएलसी, यानी आपको तीन हेडिंग में देना है, या तो विद इन नॉर्मल लिमिट है, या इंक्रीज़ हुआ है, या डिक्रीज़ हुआ है, तीन ही लिमिट है। दूसरा है डिफरेंशियल काउंट, आपको न्यूट्रोफिल, लिम्फोसाइट, इओसिनोफिल, मोनोसाइट्स और बेसोफिल्स, इन सब का काउंट देना है आपको। हंड्रेड सेल्स काउंट करनी है और हंड्रेड सेल्स में कितना है ये देना है आपको। एबनॉर्मल wbc, आपको अगर ब्लास्ट दिख रहे हैं, अब आपको अटिपिकल लिम्फोसाइट दिख रहे हैं, ये सब आपको कमेंट्स करना है। थर्ड कमेंट्स है आपका प्लेटलेट्स मॉर्फोलॉजी, या प्लेटलेट्स पे आपको काउंट बताना है, इंक्रीज़ है, डिक्रीज़ है या विद इन नॉर्मल है, या फिर आपको कुछ एबनॉर्मल जैसे giant platelets, normal platelets three to five micron का होता है, अगर आपको आरबीसी के बराबर के प्लेटलेट्स दिख रहे हैं तो आपको कमेंट्स करना है, जिसको हम जाइंट प्लेटलेट्स बोलते हैं, ठीक है। फाइनली आपको पैरासाइट्स पे कमेंट्स करना है कि malaria दिख रहा है, फाइलेरिया दिख रहा है, बेबेशिया दिख रहा है, ठीक है, ये सब आरबीसी पे कमेंट्स करना है। तो ये बेसिक हेडिंग है जिसमें आपको पीएस देना पड़ता है, RBC, WBC, platelet and parasites, ठीक है। सबसे पहले आरबीसी देखते हैं। जनरली जो होता है ये पहला पीएस है, देखना है तो आर टू एट माइक्रॉन, ठीक है। तो ये पता है कि आरबीसी का साइज सेवन टू एट माइक्रॉन है, लेकिन हम कंपेयर किससे करेंगे, तो ये जो सेल दिख रहा है ये है स्मॉल लिम्फोसाइट्स। देखिए स्मॉल लिम्फोसाइट एकदम छोटा सा है और उसमें न्यूक्लियस पूरा भरा हुआ होता है, ठीक है। बेसोफिलिक ब्लू कलर का सेल्स होता है, साइटोप्लाज्म बहुत कम रहता है। तो जो लिम्फोसाइट्स है उसका भी साइज सेवन टू एट माइक्रॉन ही रहता है। इसलिए हमेशा कोई भी पीएस है तो उसमें कंपैरिजन के लिए हम हमको स्मॉल लिम्फोसाइट्स ही देखना पड़ता है। स्मॉल लिम्फोसाइट्स से आरबीसी काउंट करने पड़ते हैं। ये जो सेल्स है ये न्यूट्रोफिल है, ये भी न्यूट्रोफिल है, ठीक है। तो यहाँ पे एक ही सेल्स है लिम्फोसाइट्स, और दूसरा है, पहले तो आपने आरबीसी का साइज़ देख लिया, ये छोटा है या बड़ा है। दूसरा उसका क्रोमिया देखते हैं आरबीसी का। सेंट्रल आरबी आरबीसी, ये जो सपोज ये आरबीसी हमारा, तो इस ये सेंट्रल वन थर्ड जो वाइट स्पॉट होता है वो पैलर होता है, और बचा हुआ जो रहता है वो हीमोग्लोबिन रहता है। जो सेंट्रल वन थर्ड जो रहता है वो वाइट स्पॉट रहता है। जैसे ये कोई भी आरबीसी देख लीजिए, ये आरबीसी है या फिर ये आरबीसी है, आपको सेंटर में वाइट स्पॉट दिखेगा, वो कुछ नहीं रहता है, वो बेसिक आरबीसी थ्री डी स्ट्रक्चर दिखता है, लेकिन पीएस में हम टू डी स्ट्रक्चर देख रहे हैं, टू डी स्ट्रक्चर में वो वाइट दिखता है, ठीक है। और साइटोप्लाज्म आपको रेड कलर का दिखेगा। तो कभी भी आपको आरबीसी की कंपेयर करनी है तो वो लिम्फोसाइट, स्मॉल लिम्फोसाइट से ही कंपेयर करना है। चलिए दूसरा सेल्स, दूसरा पीएस देखते हैं। अब देखिए यहाँ पे ये जो है ये लिम्फोसाइट्स है, बाकी ये जो है न्यूट्रो, ये भी न्यूट्रो, ये न्यूट्रो, और ये छोटे छोटे जो डॉट्स दिख रहे हैं ये प्लेटलेट्स हैं, ठीक है। ये छोटे छोटे डॉट्स है, प्लेटलेट है। ये यहाँ पे दो न्यूट्रोफिल है। लिम्फोसाइट्स देखिए आप आरबीसी को कंपेयर कीजिए, ऑलमोस्ट ये वाले ही लिम्फोसाइट के जैसे दिख रहे हैं। क्रोमिया भी नॉर्मल है, सेंट्रल वन थर्ड पैलर है, ठीक है। इसलिए हम इसको, इस पीएस को बोलेंगे एन सी एन सी, यानी नॉर्मोसाइटिक नॉर्मोक्रोमिक। नॉर्मोसाइटिक जब हम बोलते हैं इसका मतलब है कि आरबीसी का साइज़ बराबर है, नॉर्मोसाइटिक। और नॉर्मोक्रोमिक जब हम लोग बोल रहे हैं यानी उसका हीमोग्लोबिन बराबर है। अगर इसमें कुछ भी वेरिएशन आता है, साइज़ छोटा बड़ा होता है, साइज़ छोटा होता है तो उसको माइक्रोसाइटिक बोलते हैं, क्रोमिया ज़्यादा बढ़ जाता है यानी एचबी कम हो जाता है तो उसको हाइपोक्रोमिक बोलेंगे, ठीक है। उसके पीएस में आपको अलग से दिखा दूंगा। यहाँ पे देखिए अब ये है लिम्फोसाइट्स, लिम्फोसाइट्स, ठीक है, ये लार्ज लिम्फोसाइट्स है, ये न्यूट्रोफिल, ये न्यूट्रोफिल। आपको स्मॉल लिम्फोसाइट से ही कंपेयर करना है। स्मॉल लिम्फोसाइट्स के बराबर आरबीसी दिख रहे हैं, क्रोमिया बराबर दिख रहा है, प्लेटलेट एडिक्वेट है इस फील्ड में, ठीक है। तो नॉर्मोसाइटिक नॉर्मोक्रोमिक, यहाँ पे देखिए ये थोड़ा हाई पावर व्यू है, ये एक लिम्फोसाइट दिख रहा है, ये एक लिम्फोसाइट्स है। अब ये इस आरबीसी को इस लिम्फोसाइट से कंपेयर कीजिए, इससे कंपेयर कीजिए, इससे कंपेयर कीजिए, ये सब तीनों सेम इसी के साइज़ के दिख रहे हैं। सेंट्रल वन थर्ड पैलर है हर आरबीसी में, पैलर बड़ा नहीं है, यानी एचबी भी नॉर्मल है और आरबीसी का साइज़ भी नॉर्मल है। देखिए एनीमिया हमेशा दो कंडीशन में हो सकता है, या तो एचबी डिक्रीज़ हो जाए या तो आरबीसी का काउंट कम हो जाए, ठीक है। अब आ जाइए अब नॉर्मल पीएस पे। ये पीएस है आयरन डिफिशियंसी एनीमिया का, ठीक है। अभी आयरन डिफिशियंसी एनीमिया में आपको माइक्रोसाइटिक हाइपोक्रोमिक एनीमिया दिखता है, माइक्रोसाइटिक हाइपोक्रोमिक एनीमिया। अब मैं माइक्रोसाइटिक हाइपोक्रोमिक एनीमिया थोड़ा हाई पावर पे ले लेते हैं। ये न्यूट्रो है, ये न्यूट्रो है, ये लिम्फोसाइट्स है, ठीक है। अब ये लिम्फोसाइट्स को इस आरबीसी से कंपेयर कीजिए, ये आरबीसी बहुत छोटी साइज़ की है। आप इस आरबीसी को कंपेयर कीजिए इससे, इस आरबीसी को कंपेयर कीजिए, ये सब छोटे दिख रहे हैं, ठीक है। पहला चीज़, एक चीज़ तो कंफर्म होगी कि आरबीसी का साइज़ छोटा है। दूसरी चीज़ है, अब इस आरबीसी को देखिए, इस आरबीसी को देखिए, इसमें जो सेंट्रल वन थर्ड पैलर है वो बढ़ गया है। आपको सिर्फ वहाँ पे ऐसी रिंग दिख रही है एचबी की, इसका मतलब है इसका हीमोग्लोबिन से नॉर्मल हीमोग्लोबिन नहीं है, इसका हीमोग्लोबिन कम हो गया है, यानी क्रोमिया बढ़ गया, हाइपोक्रोमिक हो गया है। तो साइज कम हो रहा है इसलिए माइक्रोसाइटिक, एचबी कम बढ़ रहा है, एचबी कम हो रहा है पेशेंट का इसलिए हाइपोक्रोमिक। तो ये पीएस को आप रिपोर्ट करोगे माइक्रोसाइटिक हाइपोक्रोमिक एनीमिया में। कंपेयर करना है लिम्फोसाइट से, कंपेयर करना है आरबीसी के साइज से। आरबीसी बहुत छोटे साइज़ के हैं यहाँ पे, इसलिए माइक्रोसाइटिक, और क्रोमिया बढ़ा हुआ है यानी सेंट्रल पैलर बढ़ गया है, वन थर्ड से टू थर्ड हो गया है, सिर्फ एक रिंग दिख रही है आरबीसी के, इसलिए हाइपोक्रोमिक।
माइक्रोसाइटिक हाइपोक्रोमिक एनीमिया आपको चार कंडीशन में ही मिल सकता। पहला, या पेशेंट में आयरन की डिफिशियंसी हो, दूसरा उसको थैलेसीमिया हो, तीसरा सिड्रोब्लास्टिक एनीमिया हो, चौथा कि कोई क्रॉनिक डिसीज़ हो जैसे किडनी फेलियर हो गया या कोई भी क्रॉनिक डिसीजेज जिसमें कि माइक्रोसाइटिक हाइपोक्रोमिक एनीमिया फॉर्म हो रहा है। तो जब भी माइक्रोसाइटिक हाइपोक्रोमिक एनीमिया होता है, इसमें चार ही डीडी कंफर्म करने हैं, या तो उसको आयरन नहीं है, या थैलेसीमिया, या सिड्रोब्लास्ट, या anaemia of chronic disease. Iron deficiency anaemia में आपको एमसीवी जो रहेगा सीबीसी सेल काउंटर पे वो 70 से नीचे मिलेगा, ठीक है। नॉर्मल रेंज कितनी है, 70 टू 96 है। तो एमसीवी आपको हमेशा 70 से नीचे मिलेगा, इसका मतलब आप आयरन डिफिशिएंसी एनीमिया को ये कर रहे हो। अब आयरन डिफिशिएंसी एनीमिया और थैलेसीमिया में क्या डिफरेंस रहता है? थैलेसीमिया हमेशा बच्चों में होता है, थैलेसीमिया मेजर। दूसरा थैलेसीमिया होता है इंटरमीडिएट और माइनर। उसमें और इसमें आपको डिफरेंस ये दिखेगा कि थैलेसीमिया में आपको एनआरबीसी, टीयर ड्रॉप सेल्स, ये बहुत सारे दूसरे एबनॉर्मल सेल्स दिखेंगे। और एक इंपॉर्टेंट वैल्यू है आरडीडब्ल्यू वैल्यू, जो आपको सीबीसी सेल काउंटर पे मिलती है। आयरन डिफिशिएंसी एनीमिया में ये हमेशा 18 से ज़्यादा होती है और थैलेसीमिया में 18 से कम होती है, ठीक है। अब आ जाइए मैक्रोसाइटिक, मैक्रोसाइटिक एनीमिया, यानी इसमें अब आरबीसी का साइज जो है लिम्फोसाइट से बढ़ रहा है, बड़ा हो रहा है। अब यहाँ पे कंपैरिजन के लिए आप, आपको मैं यहाँ पे पीएस में लिम्फोसाइट्स नहीं है, फिर भी आप कंपेयर कीजिए इस आरबीसी को, इस आरबीसी को, इस आरबीसी से, इस आरबीसी से। ये आरबीसी बहुत बड़े आरबीसी है साइज़ में, ऑलमोस्ट ये न्यूट्रोफिल के बराबर है, और इसमें क्रोमिया, क्रोमिया नॉर्मल है, ठीक है, लेकिन सिर्फ मैक्रोसाइटिक है। तो आपको मैक्रोसाइटिक क्रोमिया, मैक्रोसाइटिक एनीमिया ये करना है। और दूसरा आपको इंपॉर्टेंट फाइंडिंग मिल रही है, यहाँ पे एक न्यूट्रोफिल दिख रहा है। जनरली न्यूट्रोफिल में 5 लोब तक होते हैं, लेकिन आप इसके लोब काउंट कीजिए, यहाँ पे 1 2 3 4, ये 5, ये 6, ये 7, यानी hyper segmented neutrophil. Hyper segmented, segment यानी 5 सेगमेंट रहते हैं मैक्सिमम, हाइपर सेगमेंटेड यानी 5 से ज़्यादा। अगर आपको हाइपर सेगमेंटेड न्यूट्रोफिल दिख रहे हैं तो उसका एक ही कॉज हो सकता है, वो है megaloblastic anaemia, B twelve vitamin की डिफिशियंसी या फॉलिक एसिड की डिफिशियंसी। तो आपको मैक्रोसाइटिक जो है, मैक्रोसाइटिक आरबीसी जिसमें मेगलोब्लास्टिक एनीमिया में मिल सकते हैं, अल्कोहलिक पेशेंट में मिल सकते हैं, थायराइड की डिफिशियंसी से मिल सकते हैं, ठीक है, या फिर आरबीसी के फॉलिक एसिड की डिफिशियंसी से मिल सकते हैं, ठीक है। B twelve deficiency, folic deficiency, alcohol की डिफिशियंसी और लिपिड का एबनॉर्मलिटी। ये ही सब चीज़ें हैं जो आपको मैक्रो मेगलोब्लास्टिक एनीमिया में दिखती है। आपको आरबीसी का साइज़ इंक्रीज मिलेगा, डब्ल्यूबीसी में आपको हाइपर सेगमेंटेड न्यूट्रोफिल मिलेंगे, ठीक है। अब ये देखिए कुछ एबनॉर्मलिटी है मेगलोब्लास्टिक एनीमिया में। ये जो सेल्स है ये इसको बोलते हैं बेसोफिलिक स्टिपलिंग बोलते हैं। बेसोफिलिक स्टिपलिंग यानी ये जो आरबीसी है वहाँ पे ऐसे डॉट डॉट्स और ब्लू कलर के डॉट्स रहते हैं। ये जो आरएनए रहता है उसके रेमनेंट रहते हैं सेल्स में, ठीक है। ये देखिए, ये साइज़ देखिए इस आरबीसी का, कंपेयर कीजिए इस आरबीसी से, कितना बड़ा साइज़ है इसका। ये जो सेल्स है ये टीयर ड्रॉप सेल्स है। टीयर ड्रॉप है नहीं हमारे आंसुओं के जैसे दिखते हैं, इसलिए उसको टीयर बोलते हैं, टीयर ड्रॉप सेल्स, ठीक है। ये जो सेल्स है ये टारगेट सेल्स है, सेल्स और उसमें ऐसा टारगेट साइन, ठीक है। तो ये टारगेट का साइन जो होता है वैसे ही टारगेट साइंस दिखता है। तो आपको क्या क्या दिखता है मेगलोब्लास्टिक एनीमिया में? बेसोफिलिक स्टिपलिंग दिखेंगी, कैबूट रिंग्स फॉर्म हो सकते हैं, बड़े साइज़ के आरबीसी दिख सकते हैं, टारगेट सेल्स, टीयर ड्रॉप, ये सब चीज़ें ही है डिसइरेथ्रोपोइसिस, यानी कहीं ना कहीं मैचुरेशन का प्रॉब्लम हो रहा है आरबीसी में या डब्ल्यूबीसी सीरीज़ में। क्यों मैचुरेशन का इंपॉर्टेंस है, क्यों मैचुरेशन का प्रॉब्लम होता है? क्योंकि बी ट्वेल्व डिफिशियंसी, जो B twelve enzyme, B twelve vitamin है और फॉलिक एसिड है, वो डीएनए सिंथेसिस के काम में आता है। अगर आपकी बॉडी में बी ट्वेल्व कम हो तो डीएनए सिंथेसिस नहीं होगा, डीएनए सिंथेसिस डिफेक्टिव रहा तो सेल्स एबनॉर्मल होंगे, सिंपल सी बात है। तो आपको पेरिफेरल सर्कुलेशन में basophilic stippling, Cabot ring, tear drop cells, ये सब एबनॉर्मलिटी मिलेंगी। ये जो सेल्स है ये कैबूट रिंग है, जैसे ये आरबीसी है इसके चारों तरफ एक रिंग फॉर्म हो जाती है, इसको कैबूट रिंग बोलते हैं, ठीक है। ये जनरली डिसएरिथ्रोपोइसिस या बी ट्वेल्व डिफिशियंसी में दिखती है, ठीक है। ये हाई पावर है कैबूट रिंग का, आपको कैबूट रिंग दिख रही है। अब आ जाइए यहाँ पे कुछ एबनॉर्मलिटी की तरफ मैं फोकस कर रहा हूँ। जैसे ये सेल है, ये सेल्स है, ये सेल्स है, ये सब टारगेट सेल्स हैं, ठीक है। ये सब टारगेट के साइन के जैसे दिखते हैं आपको टारगेट सेल्स। ये जो सेल्स है, ये, ये वाले सेल्स, ये वाले सेल्स, ये टीयर ड्रॉप सेल्स हैं। तो एक ही पीएस में आपको न्यू टारगेट सेल्स दिख रहे हैं, टीयर ड्रॉप सेल्स मिल रहे हैं, यानी कहीं ना कहीं उसके मैरो में प्रॉब्लम है। आपको थैलेसीमिया, पेशेंट को थैलेसीमिया हो सकता है या और कोई प्रॉब्लम हो सकती है जिससे उसका मैरो ख़राब हो रहा है, ठीक है। अब इस फील्ड में भी आपको बहुत सारे टारगेट सेल्स दिख रहे हैं, बहुत सारे टारगेट सेल्स हैं। तो टारगेट सेल्स जनरली क्या होता है ना, थैलेसीमिया में मिलते हैं, आपको लीवर डिसऑर्डर में मिलते हैं और बहुत सारी कंडीशन है जिसमें आपको टारगेट सेल्स मिलते हैं, ठीक है। अब आ जाइए स्पेशल फोकस में आपको बता रहा हूँ, ये जो सेल्स है ये एनआरबीसी है। एनआरबीसी, एनआरबीसी इसलिए बोलते थे क्योंकि ये जो नीला कलर का न्यूक्लियस दिख रहा है उसमें न्यूक्लियस है और ये एक्चुअली आरबीसी का प्रिकर्सर है। जैसे ये बोन मैरो है, यहाँ पे और यहाँ पे पीएस है। तो बोन मैरो में क्या होता है, इरेथ्रोब्लास्ट अर्ली सीरीज़ होती है इरेथ्रोब्लास्ट की, फिर इसकी सीरीज़ आती है और सबसे लास्ट में आता है एनआरबीसी। एनआरबीसी निकल के पेरिफेरल सर्कुलेशन में आरबीसी फॉर्म करता है। तो एनआरबीसी आपको पीएस पे नहीं दिखता है, लेकिन पीएस पे अगर आपको एनआरबीसी दिख जाए तो दो कंडीशन होती है। एक पहली कंडीशन कि पे, पेशेंट का डब्ल्यूबीसी काउंट जो रहता है वो फॉल्सली इंक्रीज़ हो जाता है, क्योंकि इसको जो एनआरबीसी है इसको सीबीसी सेल काउंटर WBC consider करता है, उसको काउंट कर लेता है। तो आपको corrected NRBC, corrected WBC count देना है पेशेंट का, जिसमें से आपको एनआरबीसी का माइनस करना है। तो ये आपको फार्मूला बुक में मिल जाएगा, एनआरबीसी करेक्टेड डब्ल्यूबीसी काउंट का फार्मूला क्या है। दूसरी चीज़ है कि एनआरबीसी सर्कुलेशन में क्यों आएगा, पहले बात ऐसी कोई भी कंडीशन जिसमें बॉडी में एकदम से उसको ब्लड का रिस्पॉन्स चाहिए, ब्लड इरेथ्रोपोइसिस स्टिमुलेट हो रहा है, जैसे एक्यूट ब्लड लॉस हुआ या पेशेंट में कुछ कंजेनाइटल प्रॉब्लम है, स्पीरोसाइटोसिस, थैलेसीमिया, ऐसी कंडीशन है जिसमें उसको ब्लड फ्रिक्वेंटली लग रहा है, तो ऐसी कंडीशन में इमरजेंसी कंडीशन में न्यूक्लिएटेड सेल्स भी peripheral smear में आ जाते हैं। Ideally nucleated cells peripheral smear में नहीं रहते, लेकिन सर्टन इमरजेंसी कंडीशन में एक्सेप्ट बच्चा, एक्सेप्ट न्यूबॉर्न, छोटा बच्चा रहे, न्यूबॉर्न रहे तो उसमें एनआरबीसी रहते ही रहते हैं उसके सर्कुलेशन में, लेकिन एडल्ट्स हैं, यंग एज है तो उसमें एनआरबीसी नहीं रहेंगे। ऐसी कंडीशन में आपको रूल आउट करना है कि उसके मैरो में क्या प्रॉब्लम है कि एनआरबीसी सर्कुलेशन में आ रहे हैं, ठीक है। अब ये एक सेल्स है, ये है सिकल सेल, ये दो जो है ये आपको सिकल सेल है, ठीक है। आपके सिकल सेल ऐसे होते हैं चाँद जैसे सिकल शेप के, और इसके दोनों एंड जो रहते हैं वो टैपर्ड रहते हैं, ठीक है, टैपर्ड रहते हैं यानी दोनों एंड कंस्ट्रिक्टेड रहते हैं। अब इसका, इसमें हमेशा एक याद रखना, इसको और पेंसिल सेल को डिफ्रेंशिएट करते आना चाहिए। पेंसिल सेल हमेशा आयरन डिफिशिएंसी में, एनीमिया में मिलते हैं, लेकिन इसके जो दोनों एंड रहते हैं वो गोल रहते हैं, वो चपटे नहीं रहते जैसे सिकल सेल में होते हैं, ठीक है। तो हमेशा कंफर्म करना है आपको, सिकल सेल अगर आपको पीएस में दिख रहा है तो हीमोलिटिकल प्रोफाइल करना है आपका, उसका सिकलिंग टेस्ट करना है अर्ली लेट, या फिर उसका कन्फर्मेटरी उसको एचपीएलसी के लिए भेजना, ठीक है। ये जो सेल्स है इसको हेलमेट सेल्स बोलते हैं या इसको बाइट सेल्स भी बोलते हैं। ये ऐसे हेलमेट के जैसे शेप के रहते हैं, ठीक है। इसको सिस्टियोसाइट्स भी बोलते हैं, फ्रेगमेंटेड आरबीसी भी बोलते हैं। ये जनरली ऑटोइम्यून हीमोलिटिकल एनीमिया या फिर स्पीरोसाइटोसिस, ऐसी कंडीशन जिसमें, या फिर अगर ल्यूकेमिया का पेशेंट हो तो A M L M three जो स्पेशल टाइप्स होता है उसमें सिस्टियोसाइट्स मिलते हैं आपको बॉडी में, जिसमें बॉडी में एबनॉर्मलिटी आती है, ठीक है।
ये जो सेल्स है इसको पॉलीक्रोमेटिक आरबीसी बोलते हैं। पॉलीक्रोमेटिक आरबीसी जो रहता है वो आरबीसी का प्रिकर्सर रहता है। पहले एनआरबीसी आता है मैचुरेशन में, फिर पॉलीक्रोमेटिक आरबीसी आता है, पॉलीक्रोमेटिक आरबीसी, और फाइनली सर्कुलेशन में आरबीसी आता है। तो कंसेप्ट वही सेम है, जो भी इमरजेंसी कंडीशन है जिसमें इसी सर्कुलेशन में आ रहे हैं उसमें पॉलीक्रोमेटिक आरबीसी सर्कुलेशन में आएंगे। जैसे थैलेसीमिया हो गया, स्पिरोसाइटोसिस हो गया, एक्यूट ब्लड लॉस हो गया, जो भी कंडीशन जिसमें इमरजेंसी में आपको आपकी बॉडी को ब्लड लग रहा है तो उसमें पॉलीक्रोमेटिक आरबीसी आएंगे। अब चलिए ये आरबीसी ख़त्म हो गया, हम लोग डब्ल्यूबीसी मॉर्फोलॉजी के बारे में डिस्कस करते हैं। ये एनिमेटेड पिक्चर है जिसमें आपको सारे सेल्स दिखाए गए हैं। पहला है जो है मोनोसाइट्स। मोनोसाइट्स का न्यूक्लियस जो रहता है वो ऐसा किडनी शेप का होता है और मोनोसाइट के साइटोप्लाज्म में ग्रैनुल्स नहीं दिखेंगे। याद रखिए मोनोसाइट्स और लिम्फोसाइट्स जो रहते हैं वो अग्रैनुलोसाइट्स होते हैं, आपको उसमें ग्रैनुल्स नहीं दिखेंगे आइडियली, ठीक है। दूसरा जो है सेल्स, ये लिम्फोसाइट्स है, ये स्मॉल वाला और ये लार्ज वाला, ठीक है। लिम्फोसाइट्स जो सेल्स होता है सेल्स, और उसमें पूरा न्यूक्लियस कवर्ड रहता है। आपको साइटोप्लाज्म, ये जो चीज़ है, ये जो है लिक्विड जो रहता है उसको साइटोप्लाज्म बोलते हैं, इसमें बिल्कुल भी साइटोप्लाज्म नहीं रहता है, ठीक है। अब आ जाइए, जो बेसोफिल को स्टेन करता है उसको बेसोफिल बोलते हैं, जो इओसिन को स्टेन लेता है उसको इओसिन, और जो न्यूट्रल रहता है न्यूट्रोफिल बोलते हैं, ठीक है। तो बेसोफिल जो रहते हैं ब्लू कलर के दिखते हैं, उसका साइटोप्लाज्म में आपको ये ऐसे पूरे ब्लू ग्रैनुल्स दिखेंगे। इओसिनोफिल में ऑरेंज ग्रैनुल्स दिखते हैं, ठीक है। और न्यूट्रोफिल आपको स्पेशली पहचानते आता है क्योंकि न्यूट्रोफिल में ऐसे आपको लोब दिखते हैं और यहाँ पे आपको साइटोप्लाज्म में ब्लू ग्रैनुल्स दिखते हैं, ठीक है। ये बेसिक है, मैं आपको एक एक, एक से करके दिख, दिख, दिखा देता हूँ। ये जो सेल्स है ये जो है न्यूट्रोफिल है। अब आप कंपेयर, आप वन टू एंड थ्री ऐसे लोब बने हुए हैं, ये भी न्यूट्रोफिल, ठीक है। ये जो सेल्स है मत होइए, ये भी न्यूट्रोफिल है। ये जो सेल्स ये जो है ये किडनी शेप का है जिसके साइटोप्लाज्म में आपको ग्रैनुल्स नहीं दिख रहे हैं। ये कौन सा है? मोनोसाइट, मोनोसाइट, ये भी मोनोसाइट्स है, ठीक है। अब ये जो सेल्स है <clears throat> देखिए पूरा ब्लू कलर का दिख रहा है और उसमें आपको ग्रैनुल्स दिख रहे हैं, ठीक है। ये ब्लू कलर के ग्रैनुल्स जो दिखेंगे आपको, ये है आपका बेसोफिल।
ठीक है, आपको इस ये बाइलोब रहता है और इसमें पूरे साइटोप्लाज्मिक ग्रैनुल्स रहते हैं। साइटोप्लाज्मिक ग्रैनुल्स इतने रहते हैं कि आप उसका न्यूक्लियस को देख नहीं सकते हैं। ये जो सेल्स है जिसमें ऑरेंज कलर के ग्रैनुल्स है और बाइलोब न्यूक्लियस है और ये ऐसे पूरे ऑरेंज कलर के ग्रैनुल्स है, इसको बोलेंगे इओसिनोफिल्स। ठीक है, ये भी जो सेल्स है ये इओसिनोफिल है, स्पेक्टिकल न्यूक्लियस रहता है, यानी चश्मे के जैसा न्यूक्लियस रहेगा, बाइलोब रहेगा और ऑरेंज कलर के ग्रैनुल्स रहेंगे। अब अब एक इंपॉर्टेंट पार्ट है कि आपको कैलकुलेशन आना चाहिए। ठीक है, देखिए microscope पे फोर एक्स होता है, टेन एक्स होता है, फोर्टी एक्स होता है और हंड्रेड एक्स होता है। ठीक है, तो जो फोर इसको बोलते हैं स्कैनर व्यू बोलते हैं, टेन को लो पावर, फोर्टी को हाई पावर और इसको ऑयल फील्ड बोलते हैं। ठीक है, इसको लो, इसको स्कैनर। ठीक है, scanner view, low power, high power और ऑयल फील्ड। तो आपको क्या करना है, आपको हाई फील्ड पे या ऑयल फील्ड पे कैलकुलेट करना है डब्ल्यूबीसी। ठीक है, जब आप फोर्टी एक्स में देखोगे, फोर्टी एक्स में तो जितने डब्ल्यूबीसी दिखेंगे आपको उसमें आपको टू थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना है। ठीक है, अगर आप हंड्रेड एक्स पे देख रहे हो डब्ल्यूबीसी तो आपको मल्टीप्लाई करना है फोर थाउजेंड से। ठीक है, फॉर एग्जांपल आपको दस फील्ड काउंट करनी है और दस फील्ड का एवरेज लेना है। एक फील्ड में जैसे आपको एक फील्ड में दो दिख रहे हैं, एक में तीन डब्ल्यूबीसी, एक में दो, एक में तीन, तो आपका एवरेज दो हो जाएगा। और अगर आप फोर्टी एक्स पे काउंट कर रहे हो तो दो यानी दो से टू थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना है, यानी आपके कितने हो गए फोर थाउजेंड, यानी नॉर्मल रेंज है फोर थाउजेंड से टू इलेवन थाउजेंड, यानी आपके W B C within normal range है। अगर आप W B C hundred X पे काउंट कर रहे हैं तो आपको मल्टीप्लाइंग फैक्टर फोर थाउजेंड यूज़ करना है। अगर आपका एवरेज आता है दस फील्ड का पाँच, सपोज फॉर एग्जांपल दस फील्ड का एवरेज पाँच आ रहा है, तो पाँच को आपको फोर थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना है, यानी आपका डब्ल्यूबीसी हो गया ट्वेंटी थाउजेंड, यानी ये higher normal, higher sorry higher normal नहीं, ये रेज्ड है। नॉर्मल हायर नॉर्मल इलेवन थाउजेंड तक रहता है, इलेवन थाउजेंड के ऊपर रेज्ड रहता है। अब आपको दूसरा आता है प्लेटलेट का, प्लेटलेट्स कैसे करने हैं। ठीक है, सेम आपको ये प्रिंसिपल यूज़ करना है, पर प्लेटलेट के लिए सिर्फ हंड्रेड एक्स यूज़ करते हैं। तो सिंग हंड्रेड एक्स में प्लेटलेट जो होता है प्लेटलेट्स को मल्टीप्लाई करते हैं टेन थाउजेंड से, ठीक है। तो अगर इसके लिए भी आपको टेन फील्ड का एवरेज निकालना है, एक फील्ड में आपको प्लेटलेट टेन दिख रहे हैं तो टेन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना है वन टू थ्री, तो आपका हो जाएगा वन लाख प्लेटलेट्स, ठीक है। ये डिक्रीज़ है क्योंकि नॉर्मल रेंज 1.5 लाख से 4.5 लाख होती है। तो एडिक्वेट बोलने के लिए आपको आपका एवरेज हमेशा पंद्रह के ऊपर आना चाहिए, या तो या दूसरी कंडीशन है कि आपको एक सिंगल क्लम्प मिल जाना चाहिए प्लेटलेट का जिसमें पंद्रह से बीस प्लेटलेट है, या तो फिर अगर सिंगल ही स्कैटर्ड प्लेटलेट हो तो आपको दस फील्ड का एवरेज लेना है और एवरेज फील्ड से टेन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। ये बहुत सिंपल है, एक दो बार करके देखिए प्रैक्टिस। wbc काउंट और प्लेटलेट काउंट। wbc को फोर्टी एक्स और हंड्रेड एक्स पे काउंट करना है। फोर्टी एक्स पे अगर आप काउंट कर रहे हो एवरेज तो उसको टू थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना है, और अगर हंड्रेड एक्स से कर रहे हो तो उसको फोर थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना है। सेम वैसी प्लेटलेट का है, लेकिन प्लेटलेट में हम फोर्टी एक्स पे काउंट नहीं करते, इसको हमेशा ऑयल फील्ड पे ही काउंट करते हैं। और मल्टीप्लाइंग फैक्टर कितना होता है, एक प्लेटलेट के लिए टेन थाउजेंड। अगर आपको एवरेज दस, एवरेज पंद्रह प्लेटलेट दिख रहे तो वो डेढ़ लाख हो गया है ना। एडिक्वेट बोलने के लिए आपको पंद्रह दिखना ही चाहिए एवरेज, ठीक है। तो प्लेटलेट कौन से है, ये छोटे छोटे डॉट्स है। अब देखिए यहाँ पे काउंट कीजिए, तीन चार पाँच सात आठ नौ या बारह तेरह चौदह पंद्रह, ये एटलीस्ट पंद्रह से ऊपर है तो हम इसको क्या बोलेंगे, एडिक्वेट, ठीक है। ये ऐसी एक ऑयल फील्ड है, आपको एवरेज काउंट करना है। मैं तो एक ही फील्ड का बता रहा हूँ, लेकिन आपको टेन फील्ड का एवरेज काउंट करना है, ठीक है। अब आ जाइए पैरासाइट्स, अगर आपने आइडेंटिफाई कर लिया तो बहुत हो गया। इसमें दो इंपॉर्टेंट है, एक फैल्सीपेरम और एक वाइवेक्स। इसकी तीन स्टेप्स होती है, पहला होता है रिंग फॉर्म, दूसरा होता है साइजॉइंट्स और तीसरा होता है गैमेट्स, ठीक है। रिंग फॉर्म दोनों में दिखता है, फैल्सीपेरम वाइवेक्स में। इसमें आपको एक सेंटर क्रोमेटिन की डॉट दिखेगा और यहाँ पे ऐसे आपको रिंग दिखेंगी। दूसरा होता है साइजॉइंट्स, जो होता है साइजॉइंट्स सिर्फ वाइवेक्स में होता है, फैल्सीपेरम का साइजॉइंट्स बहुत ही रेयर होता है। तीसरा है गैमेट्स। ये जो गैमेट्स है बनाना शेप, केले के शेप जैसा, इसमें सेंट्रल में हीमोजोइन रहता है, पिगमेंट। गैमेटोसाइट हमेशा फैल्सीपेरम में ही पॉजिटिव आता है, वाइवेक्स का गैमेट्स बहुत रेयरली दिखता है, ठीक है। अब ये जो फोकस कीजिए, ये है गैमेट्स फैल्सीपेरम का। ये जो सेंटर में है, सेंटर में ये है पिगमेंट, हीमोजोइन पिगमेंट, और ये गैमेट्स बनाना शेप का है। ये आरबीसी से ऑलमोस्ट इक्वल या थोड़ा सा बड़ा साइज़ का होता है, ठीक है। ये जो है ये रिंग फॉर्म है, देखिए ये सारी की सारी रिंग्स है, प्लेट, ये सारी की सारी रिंग्स है। इसमें आपको सेंटर डॉट दिख रहा है और ऐसी रिंग दिख रही है यहाँ पे, ठीक है।
ये जो है ये फाइलेरिया है, माइक्रोफाइलेरिया जो दिखता है आपको। फाइलेरिया से कभी-कभी ये जो पीएस में थोड़ा डस्ट पार्टिकल या कुछ थ्रेड वगैरह आ जाए तो वो भी फाइलेरिया जैसे दिखते हैं, लेकिन इससे कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पे देखिए इसकी टेल दिख रही है आपको, यहाँ पे बॉडी और ये हेड दिख रहा है। लेकिन इसमें क्या है, इसका अगर आप जूम करोगे तो यहाँ पे आपको सेगमेंटेड बॉडी मिलेंगी इसकी, यानी छोटे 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 से सेगमेंट दिखेंगे आपको उसकी बॉडी के अंदर। ठीक है, थैंक यू.